पूसा समाचार पर आज के इस खास हंक में हम किसानों के लिए आलू की उन्नत खेती और पूसा डीकंपोजर द्वारा धान की पराली प्रबंदन के बारे में भी जानकारी देंगे। उन्नत किसमें उसके साथ जुड़ी हुई उन्नत सस्क्रियाओं के प्रबंधन के बारे में भी उन्हें पूरी जानकारी होनी चाहिए और इसी जमन्द में और अधिक जानकारी दे रहे हैं पूसा संस्थान की विशेश अगे डॉक्टर दनेश कुमार जी जान भाईयों और बेहनों आलो की मुख्य फसल की बुआई का समय शुरू हो चुका है और इस महा के अन तक आप आलो की बुआई जरूर कर लें। सबसे जरूरी है कि आप अपने जो किसमे हैं आलो की अच्छी किसमों का आप चैन करें जो उन्नशील किसमे हो जैसे कामवदी में पकने वाली या शीगर आने वाली किसमे जो सतर से नब्वे दिन की होती हैं उसमें कुफरी अशोक, कुफरी चंदर्मुकी, कुफरी जवाह कुफरी ख्याती, कुफरी कुबेर, कुफरी सूरिया और कुफरी पुकराज इत्यादी हैं इसके अलावा मद्यम अवदी की किसमें जिसमें 90-110 दिन में फसल पकर तयार हो जाती है इसमें कुफरी अलंकार, कुफरी आनंद, कुफरी अरुन, कुफरी बहार, कुफरी चिपसोना एक, कुफरी चिपसोना दो, कुफरी चिपसोना तीन, कुफरी चिपसोना चार और कुफरी फ्राइस होना इसके अलावा कुफरी जोती और कुफरी लानिमा और कुफरी पुशकर किसमे जो मद्यम अवदी की है इसके अलावा देड़ से पकने वाली या लंबी अवदी की किसमे हैं जो 110 से 130 दिन में पक के तयार होती है इनमें कुफरी चमतकार, कुफरी देवा, कुफरी सफेद और कुफरी सिंदूरी है इनमें से किसी एक किस्म का आप बीच चुन सकते हैं और अपनी बुआई कर सकते हैं इसके लिए आपको जरूरी होता है कि पहले अंकुरान कराए फसल का इसमें किसी चायधार स्थान पर अपने बीज को रख लें और अगर बहुत जादे चोटे आलू हैं तो उनको काटने की जरूरत नहीं होती उनकी आप सीधे बुआई कर सकते हैं अगर मोटे आकार के आलू हैं अधिक आकार के आलू हैं इनको आपको छोटे-छोटे टुकड़ों में काटना होगा एक टुकड़े का बजन आप 30-40 ग्राम रखें और उसमें 2-3 आखें होनी चाहिएं अंकोरा होने के बाद अब ये बीज आपका वहाई योग हो जाता है लेकिन इसमें आपको बीज का उपचार करना जरूरी है इसके लिए आप डाइथेन M45.2 पिर्तिशत का गोल बनाएं इसके लिए 2 मिली लीटर डाइथेन M45 पिर्तिश लीटर पानी के हिसाब से और जब ये घोल बन जाए तो इसमें 10 मिनट के लिए आप कटे हुए आलो को और दूसरे तरह के आलो को आप रखें और इसके बाद आप सीधे इसकी खेट में बुआई कर सकते हैं बुआई दो तरीके से होती है एक तो मशीन द्वारा जिसे आपका पोटेटो ट्रांस्परांटर कहते हैं या आलो की रोपन यंतर होता है अगर आपके खेट छोटे-छोटे हैं जहां पे आप आलो लगा रहे हैं तो आप हाथ द्वारा भी आलो लगा सकते हैं उसके लिए आप प्रिजफरो सिस्टम या कूर मेर बिदी होती है अप देशी हल या किसी अन्मवड बना ले एक मेर्टसे दूसरे मेर की दूरी, ऑणनेalnyaर अवरेज आप 60 cm रखनी है और एक आलू से दूसरे आलू की दूरी आपको 20 cm रखनी होती है 30 से 35 कौंटल बीज पिरती हेक्टर के साब से पढ़ता है इसी इसाब से आप बीज डालें और वोई करें कपिला जी दान की पराली बहुत उपयोगी होती है किन्तु उसका अनुचित प्रबंदन किसानों एवंग परियावरन के लिए एक प्रमुक समस्या बन गया है इसके उचित एवंग त्वरित प्रबंदन के लिए किसान भाई पूसा संस्तान द्वारा विक्सित पूसा डिकंपोजर का उपयोग कर सकते हैं तदा धान की पराली को कंपोज में परिवर्तित कर सकते हैं और पूसा डिकंपोजर से ना केवल कंपोज बनने की प्रक्रिया तेज होती है बलकि उत्तम गुनवत्ता का कंपोज्ट भी तयार होता है इन्हीं खेतों में जीरो टिलेज के माध्यम से अगर गेहूं की सीधी बुवाई कर दी जाए तो समय की बचत भी होती है और इस विश कि हम जाने के बज़ाए खेत के अंदर ही उसका खात बना सकते है आई आज हम आप को बताते हैं की आप पूसा डिकंपोजर का कैसे काल कर सकते हैं और दिस एक कित में जार होते हैं और 5-4 कैप्सूल से आप गुड के गहोल में बनाएंगे तब से पहले आपको 500-500 g गुड की आवश्यक्ता है उसके बाद 50 g बेसन लेकिन किसान भाई ध्यान रहे कि यह ना सोचे कि यह तो ऐसे बनाने बेकार सा गुड और पुराना बेसन ले हमेशा जो है अच्छी कॉलिटी का या उत्तम गुडवत्ता वाला गुड लीजिए और बेसन भी वो पानी में से गंदगी उतर जाएगी तब एक चोड़ा बरतन लीजिए और उसमें पांच लीटर गुड का गुड डाल दीजिए यह गुड बहुत गरम होगा तो आपको उसको उतना ठंडा करना है जैसे कि एक गहनी दूद में दही का मठा लगाती है उतना गरम होते ही अरो कैपसुल खोल कर गुड के गौल में डाल दीजिए और उसका चोड छिलका या खोल है उसको भी उसमें डाल दीजिए क्योंकि यह खोल भी घुलनशील है और उसके गुड के गूल में गुल जाएगा इसके बाद इसको अच्छी तरह हिला के आप एक पतले से तुपट जाये कि आपका जो घोल में जिवानू है वो सक्रिय हो गया है और आपके जो कल्चर है वो बनना शुरू हो गया है चार दिन के अंदर आपको उसके उपर बहुत अच्छे कोई हरा कोई काला पीला अलग-अलग रंके दाने दिखाए देंगे जैसे कि चाय पत्ती के दाने होत देजिए और दुबारा से 5 लीटर गुड का घोल हलका गरम करके उसमें डाल देजिए इसमें भी आप 200 ग्राम गुड लीजिए और 5 लीटर पानी लीजिए उसमें उबाल के हलका गरम जो है उसमें डाल लिए अब इस समय किसान भाईयों को बेशन का प्रयोग नहीं करना ह है केवल गुड का घोल टालना है ऐसे आप 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 और 20 से 25 बना लेंगे और 25 लीटर बनते ही इसके बाद आप इसमें जिवानों की संख्या नहीं पड़ेगी और आप 25 लीटर का प्रयोग कर सकते हैं तो एक कैपसुल, चार कैपसुल की जो पाउच है इससे आप 25 लीटर बना सकते हैं और कि क्या विदी है कि आपने जो कल्चर कई मात्रा है वो 10 लीटर रखनी है और पानी जो है 200 लीटर उसमें 10 लीटर का घोल बना के चाहे तो दवाई छिड़कने वाला नैपसेक स्पेयर या कोई मशीन से अच्छी तरह उसका छिड़काव कर दे अगर आपकी खेत में जो की पानी की मात्रा मॉइस्चर जिसे कहते हैं अगर प्रयाप्त है तो आप पर इरिगेशन मत दीजिए नहीं तो हल्का पानी भी चला सकते हैं और फिर किसान जिस भी फसल की गेहूं की और कोई भी फसल की बुवाई करना चाहता है अपने साधारन कर सकता है जो किसान भाई पूसा संस्थान से पूसा डिकंपोजर प्राप्त करना चाहते हैं वे अपना नाम एवं पिन कोट सहीत पूरा पता इस नमबर पर वाटसेप कर सकते हैं कैप्सूल एवं डाक द्वारा भेजने का खर्चा किसानों को वहन करना होगा गिरजेशी स Spirulina को एक गैर परमपरागत प्रोटी स्रोत के रूप में बहुत पसंद किया जा रहा है और इसलिए इसका उत्पादन किसानों के लिए एक अच्छे उद्यम के रूप में उभर रहा है जी बिलकुल इस Spirulina में ना सिर्फ उच्छ प्रोटीन है बलकि कई अन्य पोशक तब भी समायत हैं जो इसे पोशन सुरक्षा की दृष्टी से भी महतपून बनाते हैं अधिक जानकारी के लिए आईए आपको सुनवाते हैं पूसा संस्तान के विशेशग्य डॉक्टर सुनील पभी जी को इसमें 60-65% प्रोटीन, 20-25% कार्बोहाइडरेट, विटामिन A, B, C, D, E सभी उपलब्द रहते हैं और उसके साथ सुक्षम पदार्थ जैसे सोडियम, पोटाशियम, कल्शियम, मैगनीशियम, आईरन और जिंक ये सभी प्रयाप्त मातरा में रहते हैं स्पाइरूलीना में बीटा के रोटीन होता है, जो आँखों की रोशनी के लिए बहुत ही लाबकारी है, इसमें 20-20 अमाइनो ऐसे होते हैं, इसलिए स्पाइरूलीना को पूरण भोजन भी कहते हैं मनुश्य के साथ मचली, जींगा, मुर्गी पालन, मवेशियों के लिए भी स्पाइरूलीना जो है वो प्रोटीन और विटामिन के पूरण के रूप में इस्तेमाल होता है उसमें यूरिया, सूफला, पोटाशियम सलफेट, सोडियम बाइकार्बोनेट ऐसे रसाइन चाहिए जो आसानी से मिलते हैं और सस्ते में उपलब्ध हो जाते हैं इसका उतपादन प्लास्टिक ट्रे में और नांदो में जो टैंक होते हैं और उतपादन एकाई जिनको हम रेस्वेज कहते हैं उनमें किया जा सकता है और ये जो रेस्वेज होते हैं ये खुले में बनाया जाते हैं या इनको पॉली होस में बनाया जाता है क्योंकि स्पाइरोलीना को पैदा करने के लिए इसके उतपादन के लिए हमें सूरे की रोशनी की अवशकता होती है और जो तापमान है वो 28-30 डिग्री सेल्सियस के आसपास होना चाहिए और पानी का जो pH मान है वो 9 और 9.5 के बीच में रखा जाता है जब स्पाइरोलीना 14-15 दिन बाद तयार हो जाता है तो इसका उतपादन हम प्रती दिन ले सकते हैं और सतन देखा गया है कि 60-70 गराम स्पाइरोलीना का ताजा भार एक वर्ग मीटर क्षेतर में से हमें मिल जाता है और फिर इसको हम चान कर और सुखा लेते हैं और ये पाउडर जो है इसको हम अलग-अलग प्रोड़क्ट इसके बना सकते हैं पूसा में इसके उत्पादन की तकनीक विक्सित की गई है और पूसा ने कई आहार जिसमें स्पारूलीना संपूरक डाला जाता है तयार किये हैं जैसे पास्ता है, कुकीज है, बिसकिट है, इतियादी ये सब बनाए जाते हैं और पूसा में इसके उत्पादन की तकनीक और इसके मुले समवर्धन पर प्रशिक्षन भी दिया जाता है, जो उद्मी किसान इसको सीखना चाते हैं, वो पूसा में संपर्क कर सकते हैं कपिना जी, जब भी हम पोशन शुरक्सा की बात करते हैं, तो हरे पत्तेदार सब्जियों की बात अवश्य होती है, और जारू के मौसम में ही किसान पत्तेदार सब्जियों को उगाते हैं बिलकुल, इसमें मुक्यते पालक, चौलाई, सरसों साख, बथुआ, मेती, आधी शामिल है, और इन्हीं होगाकर किसान भाई कम समय और कम लागत में अधिक लाब ले सकते हैं अधिक जानकारी के लिए आईए आपको सुनवाते हैं पूसा संस्थान के विशेश रगे, डॉक्टर हर्श वर्दन चौधरी जी को भाईए इसके प тебя काफी मुलाइम होते हैं और इमकी जो सबजी बनते हैं अऑपकी अच्छी बनती है अब हम मेथी की बात करते हैं, मेथी के लिए अमारे संस्थान की पुरानी प्रजातिय आप पूसा अरली बनती है और एक दूसरी मेथी होती जो कसूरी मेथी, जिसके पत्ते हम सुखा के भी हम ड्राइ रूप में भी हम लंबे समय तक प्योग करते हैं, उसके लिए है पूसा कसूरी, बिलाइती पालक जो होता है ये पहारी छेत्रों में उगाया जाता है, उसकी बहुत पुरानी परजाती ह वरजीनिया से भाई, और अब एक हाल में ही एक नई प्रजाति अभी विक्सित की गई है, पूसा विलाईती पालक, उसी परकार इस मौसम में बथुआ की फसल जो होती है, काफी महत्वपूल है, बथुआ में आजकल जो कटिंग वाली बथुआ होती है, जो हमारे संस्थान क अगर हम इन सब्जियों की बात करें, तो जो अक्टूबर का महीना है, इसमें हम इनकी विजाई कर सकते हैं, इसकी खेती आम तोर पे किसी भी प्रकार की मिर्दा में की जा सकते हैं, कि इनको जो बलूई दोमत मिर्दा है, और जिसमें और गेमी कार्बन की मात्रा अच्छी तो उसका जो जीवांस होगा, उसकी मात्रा अधिक होगी, और ग्रोथ में इसको मदद मिलेगी, अगर हम बीजदर की बात करें, तो आम तोर पे जो हमारा पालक है, इसके लिए करीब 20-25 केजी, जो बिलाईती पालक है, उसके लिए 30 केजी, और पालक और बिलाईती पालक बत हुआ जो है, यह सिर्फ 2 केजी, परचुर मत्रा में है, और अगर हम सरसो साग की बात करें, सरसो साग में भी हमारी परजाती है, पूसा साग वान, इसका हम करीब 3 किलोग्राम प्रती हेक्टेर की दर से इसकी बीज़ की आवसकता है, जो हमारे संस्थान से भी खड़ी स समस्या नहीं होगी, इसके अलावा कम से कम आट से दस दिन के बाद उसमें हलकी सी चाई करनी पड़ती है, जिससे की जर्मेशन भी अच्छा होता है, और पौधों को नमी परियात्त मात्रा में मिलती है, अब हम आपको मौसम से जुड़ी जानकारी देंगे, भारत मौसम द आंद्रप्रदेश, तिलंगाना, रायल सीमा, तमिलनाडू, पॉंडिचरी और करायकल में अलग-अलग स्थानों पर बिजली गिरने की संभावना है, 18-19 अक्टुबर को पूर्व मध्य और समीप वर्धी पूर्वतर अरब सागर में तेज हवा की गती 55-65 किलोमेटर प्र अधिक से अधिक संक्या में हमारे संस्तान के चैनल को सब्सक्राइब करें और पूसा समचार के हर अंक का लाब उठाएं, हमारे फेस्बुक पेज और ट्विटल हैंडल को भी जरूर फॉलो करें अपनी समस्याएं या अधिक जानकारी है तू इस नमबर पर वाट्सेप करें पूसा समचार में खेदी किसारी से जोड़े कुछ अन्य महत्वपोर्ण विश्यों के साथ अगले शनिवार हम फिर हाजिर होंगे तब तक दीजे इजाज़त नमस्कार